दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में। आ गया हूं फिर से एक और न्यू वीडियो लेकर, और यह वीडियो होने वाला है एल एल। कहने का मतलब है कि 100 मार्क्स का अगर आपका हिंदी है तो उसका मैं VVI Question बताने वाला हूं जो 100% एग्जाम में आएगा दोस्तों, ठीक है। बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट किया था सर एम आई एल का भी ला रहे हैं, तो सर हिंदी 100 नंबर का भी ला दीजिए, जिसका एग्जाम 20 तारीख को होने वाला है पार्ट 2 का दोस्तों, ठीक है। तो यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है अगर आप पार्ट 2 के स्टूडेंट हैं तब, ठीक है। तो मैं इस वीडियो में आप सब दोस्तों को 100% गारंटी के साथ कहता हूँ कि जो मैं क्वेश्चन बताऊंगा उसमें से क्वेश्चन रहेगा तो रहेगा ही आपके एग्जाम में, ठीक है। तो इसके पहले हम आपको बता दें कि क्वेश्चन कैसे आता है, इसके बारे में आपको जानकारी होना चाहिए, ठीक है। तब मैं आपको बताऊंगा, तब अच्छा से समझ में आएगा क्वेश्चन कैसे पूछता है आपके एग्जाम में Muzaffarpur University Hindi अगर आप लिए हैं तब, ठीक है। एक्स्ट्रा में अगर आपका एक और हिंदी सब्सिडरी है तो ठीक है। तो आइए जानते हैं उसके बारे में, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं इस चैनल का होस्ट और आपका दोस्त, आप देख रहे हो tech RTA YouTube channel. यह चैनल सिर्फ आप सभी दोस्तों के लिए ही बनाया गया है, ठीक है, क्योंकि इस चैनल पर सिर्फ एजुकेशन के रिलेटेड वीडियो अपलोड होता है और होता रहेगा दोस्तों, ठीक है। तो आइए जानते हैं कि क्वेश्चन कैसे पूछा था 2020 में, उसके बारे में जानकारी लेते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन 20 आता है दोस्तों, ठीक है। तीन प्रश्न के माने चार प्रश्न ऐसे रहता है जिसमें से आपको कहानी या निबंध रहेगा उसमें से क्वेश्चन रहेगा, और छः क्वेश्चन रहेगा कि जो आपका दिया गया रहेगा उसमें से आपको लिखना है। कहने का मतलब है कि ये किसमें से सब प्रसंग है, इसके व्याख्या करना है। छः दो छः क्वेश्चन और चार क्वेश्चन, दस क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम में। 2020 में जो क्वेश्चन पूछा था वो कैसे पूछा था उसके बारे में जानकारी लेते हैं, ठीक है। तो हम निकाल चुके हैं 2020 का ही क्वेश्चन है दोस्तों, हिंदी सब्सिडरी का। किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। इसमें से चार क्वेश्चन दिया रहता है, लेकिन तीन क्वेश्चन को आपको बनाना होता है दोस्तों, ठीक है। तो ये दिया गया पूस की रात। जी हाँ दोस्तों, पूस की रात या कहानी का प्लॉट शीर्षक कहानी की समीक्षा कीजिए दोस्तों, ठीक है। तो इसके बारे में आपको लिखना होगा। देखिए क्वेश्चन कहाँ से आया है, पूस की रात और कहानी का प्लॉट शीर्षक कहानी की समीक्षा करें, ठीक है। दूसरा नंबर उसमें अथवा कर कर लिखा गया है शरणदाता शीर्षक कहानी के प्रतिपाद पर प्रकाश डालिए। शरणदाता, शरणदाता किसने लिखा है दोस्तों, तो आपको मालूम होगा शरणदाता लिखे हैं अगे ने, ठीक है। और पूस की रात कौन लिखा है, तो पूस की रात लिखे हैं दोस्तों प्रेमचंद्र, ठीक है। पूस की रात कौन लिखे हैं, प्रेमचंद्र लिखे हैं। और कहानी का, कहानी का प्लॉट शिवपूजन सहाय जी लिखे हैं दोस्तों, ठीक है। इनका नाम आपको याद रखना होगा तभी आप अच्छा नंबर लाइएगा, ठीक है। ख नंबर कहानी, ख में दिया गया गबन उपन्यास की कला पर विचार कीजिए। गबन, ठीक है, गबन किसका है दोस्तों? तो गबन प्रेमचंद्र जी ने लिखे हैं। गण और आठवां में दिया गया है गबन उपन्यास के आधार पर उमानाथ का चरित्र चित्रण कीजिए। उमानाथ, उमानाथ कौन था उनके बारे में आपको लिखना होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ग नंबर क्वेश्चन में दोस्तों दिए नाखून क्यों बढ़ते हैं। नाखून क्यों बढ़ते हैं आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का है। और आठवां में गीतों की गाथा शीर्षक निबंध, गीतों के गाथा डॉक्टर श्यामानंद किशोर के निबंध पर प्रतिपाद प्रकाश डालिए, ठीक है। हाँ, घ में दिया गया है भोर का तारा, भोर का तारा किसने लिखा है? तो जगदीश चंद्र माथुर जी ने लिखा है। एक दिन, एक दिन लक्ष्मी नारायण मिश्रा जी ने लिखा है। शीर्षक निबंध पर प्रतिपाद एकांकी कथ्य की विवेचना कीजिए, ठीक है। देखिए क्वेश्चन कहाँ से आया है आपने समझ लिया। अब ये जो क्वेश्चन दिया गया है चार अवतरणों का सप्रसंग व्याख्या करना है, इसके बारे में जानते हैं। तो क में दोस्तों दिया गया है मृत्यु के कुछ समय पहले स्मृति बहुत साफ हो जाती है, जन्म भर की घटनाएं एक एक कर सामने आने लगती है। तो यह सब प्रसंग किसके किसमें का है? तो यह आपको मालूम होगा, यह है कि उसने कहा था, उसने उसने कहा था चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी का जो लिखा गया है कहानी उसमें का यह क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। इसके बारे में आपको लिखना होगा विस्तार पूर्वक से। ख नंबर में दोस्तों दिया गया है अमीरी की कर्व पर, अमीरी के कर्व पर पनपी हुई गरीबी की घास बड़ी जहरीली होती है। ये बहुत ही अच्छा कहानी है, कहानी का नाम है दोस्तों कहानी का प्लॉट, ठीक है। शिवपूजन सहाय जी ने लिखे है, अगर आप पढ़े होंगे तो नाम आपको याद होगा। इसमें भगजोगनी का कहानी है, ठीक है, तो उसको आपको लिखना होगा। ग नंबर में कहा गया है विपत्ति से इंसान का मन अंतर्मुखी होता है, तो यह सब प्रसंग किसमें का है? तो यह भी है कहानी का प्लॉट का। कर्ज से बड़ा दूसरा पाप नहीं, न इससे बड़ी विपत्ति दूसरी है, ठीक है दोस्तों। तो यह किसमें का है? तो आप सभी दोस्त इसे देख लीजिएगा, ठीक है। अंग नंबर में दोस्तों दिया गया है फूल भी कांटे होते हैं विपरीत परिस्थिति जो डिगे ना वही पुरुष और तुम जानते हो, ठीक है। इसे पढ़ लीजिएगा और समझने का प्रयास कीजिएगा। तो ये कहाँ से मैंने आपको बता दिया कि ये क्वेश्चन आपके बुक से। अब आपको आते हैं मेन मुद्दे की बात पर, कौन कौन क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होगा उसके बारे में जान लेते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में जानने से पहले आप सब दोस्तों को हम बता दें कि मेरा एक छोटा भाई ने ब्लॉग चैनल को स्टार्ट किया है, ठीक है दोस्तों। मेरा छोटा भाई ने एक ब्लॉग चैनल स्टार्ट किया है, तो भाई के ब्लॉग चैनल का लिंक जो आप सब दोस्त यह वीडियो देख रहे हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाल दिया है। तो आप सभी दोस्त भाई के ब्लॉग चैनल को जाकर सब्सक्राइब कीजिए और फुल सपोर्ट कीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि सर सब्सक्राइब किए हुए हैं, ठीक है। तो आइए जानते हैं क्वेश्चन किस में से रहेगा, तो रहेगा ही, हम गारंटी लेकर देते हैं, ठीक है। और आप एग्जाम देकर आइएगा तो आपको पूरा विश्वास हो जाएगा कितना परसेंट क्वेश्चन आया है, ठीक है।
तो जो फर्स्ट क्वेश्चन हम आप सभी दोस्तों को बताने वाले हैं गबन से, ठीक है। तो गबन से आप लिख कर रख लीजिए, गबन से दो क्वेश्चन नहीं तो एक क्वेश्चन रहेगा तो रहेगा ही आपके एग्जाम में, सौ परसेंट गारंटी के साथ है। गबन से क्वेश्चन रहता ही रहता है आपके एग्जाम में दोस्तों, ठीक है। गबन से, गबन किसने लिखे हैं तो गबन लिखे हैं प्रेमचंद्र जी, ठीक है। गबन को आप पढ़िएगा तो बहुत ही अच्छा कहानी है, ठीक है। एक बार पढ़िएगा तो आपको मालूम चलेगा। गबन को आप एक बार पढ़ कर एग्जाम देने जाइए, गबन से क्वेश्चन रहेगा तो रहेगा ही आपके एग्जाम में, ठीक है। तो इससे क्वेश्चन रहेगा दोस्तों पूरा गारंटी के साथ है। दूसरा क्वेश्चन यहाँ से रहता है, ठीक है। इसमें से जो क्वेश्चन दिया गया है ये कथा परिक्रमा में से, कथा परिक्रमा में से दो क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। और कौन कौन से क्वेश्चन रहेगा आइए जानते हैं उसके बारे में। तो इसमें से एक क्वेश्चन ये रहेगा, उसने कहा था पूस की रात हार की जीत, कहानी का प्लॉट और शरणदाता, ठीक है। इसमें से पांच क्वेश्चन में से कोई दो क्वेश्चन रहेगा तो रहेगा ही आपके एग्जाम में, ठीक है। कथा परिक्रमा में से, कथा परिक्रमा में से उसने कहा था पूस की रात और हार की जीत, ये तीनों में से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो कहानी का प्लॉट और शरणदाता, इन दोनों क्वेश्चन में से कोई क्वेश्चन रहता ही रहता है आपके एग्जाम में, ठीक है। चलिए आपको हमने बता दिया, एक क्वेश्चन रहेगा आपका, दो क्वेश्चन रहेगा आपका गबन से, और और क्वेश्चन रहेगा कथा परिक्रमा में से कौन कौन से। तो उसने कहा था पूस की रात, हार की जीत, कहानी का प्लॉट और शरणदाता। अब आते हैं अगला क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन पंचामृत से क्वेश्चन आता है। कौन कौन क्वेश्चन पंचामृत से रहेगा आइए उसके बारे में जानते हैं दोस्तों, ठीक है। तो पंचामृत से क्वेश्चन रहेगा इसमें से भोर का तारा, ठीक है। भोर का तारा या प्रायश्चित, प्रायश्चित आप पढ़े होंगे तो मालूम है कि एक राजा ने वहाँ पे हत्या कर दी थी, जिसके बाद उनकी खुद की बेटी ने भी आग में जलकर हत्या कर ली थी। इसे पढ़ेगा तो आपको मालूम चलेगा, ठीक है। छींक कहानी आपको अगर पढ़े होंगे तो आपको मालूम होगा कि छींक में है कि एक पंडित जी रहते हैं जो बिलाई के रास्ता काटने से इस पर सब पर विश्वास करते हैं, ठीक है। तो इसमें से क्वेश्चन एक रहेगा भोर का तारा से, नहीं तो प्रायश्चित से, ठीक है। अब आते हैं निबंध में से कौन कौन क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहता है। तो निबंध में से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कोई क्वेश्चन है तो है नाखून क्यों बढ़ते हैं। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन अगर आता है आपके एग्जाम में तो नाखून क्यों बढ़ते हैं, इसी से क्वेश्चन आता है तो ठीक है। तो निबंध में नाखून क्यों बढ़ते हैं इसे आप पढ़कर ही जाइएगा एग्जाम देने के लिए, ठीक है। तो हमने बता दिया क्वेश्चन किसमें किसमें से आएगा, ठीक है। और भी कोई भी दिक्कत है तो नीचे कमेंट कीजिएगा, नहीं तो यह वीडियो हम यहीं पे समाप्त करते हैं। मिलते हैं आप सभी दोस्तों को नया वीडियो लेकर नया सब्जेक्ट पर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।